बिग आउट बॉक्सिंग लीग के पहले चर्ण में अपना दमदार परदर्शन जारी रखते हुए हिमाचिल किशान आशीश चौधरी ने एक तरफा पहले मुकाबले में ओडिसा बॉरियर्स के नील कमल को 5-0 से हराकत जीत अपने नाम की जानकारी के अनुसार बुद्बा श्वाम बिग आउट बॉक्सिंग लीग में गुजराद जॉयंट्स बनाम उडिसा बॉरियर्स के बीच मुकाबला खेला गया जिसमें गुजराद जॉयंट्स की तरफ से खेलते हुए हिमाचिल के आशीष चोद्री ने उडिसा बॉरियर्स की नील कमल को एक तरफा मुकाबले में 5-0 से हराया वहीं एक अन्य मुकाबले में गुजराद जोइंट्स की तरफ से खेलते हुए अमित पंगाब उडिसा बॉरियर्स के बिदेशी खिलाडी जरसुर वेक को 5-0 से हराया वहीं आशीश की बात करें तो उन्होंने मुकाबले में शुरू से लेकर अन्तिम तक अपनी पकट बनाई रखी और असानी से मुकाबला अपने नाम किया आशीश की जीत के बाद हीमाचल के केल प्रेमियो में खुशी की लहर है और उनके जरल गाओं में जशन का मौहल है हobraशी है प्रिडोऊन के कर बाद लाड शचा पनो एम खता हूँट्टा को जstat अवां फ्योटे ऑंवी लिग फ्यों अवीवैं उनकित ख़ Eyड कre मैंहीं, प्रिप्ते होुट्ट्ट not much of a shield guard over there open arms, inviting him to charge I think he's walking in with a lot of confidence and swagger look at his punches, he's just going in for the cut the upper cut from the left I think he'll make a good television spectacle when he plays Ashish Kumar the new find of this season well absolutely, he's on a hunt look at that gaze, look at that stance look at that confidence and look at the advantage he has with his height textbook boxing tenets are at work over here in the big bout Deel Kamala on the back foot lost the last game when he represented the Odisha Warriors but no love is lost because this is the platform this is the stage, this is the pedestal where redemption is always available yes Vinny, redemption is the word here but yesterday you spoke about a movie called Rocky 4 does he remind you of that Drago?